वैदु धारा के चुम्बके प्रभाव में आज हम पढ़ेंगे चुम्बके फ्लक्स तथा वैदु चुम्बके प्रेरण के बारे में हम यह जानेंगे कि enthusiAST की चुंभके फ्लक्स तथा वैदू प्रेरण क्या होता है तो सबसे पहले जानते हैं की चुंभके फ्लक्स क्या होता है तो चुम्भके फ्लक्स को कुछिस तरीके से समा सकते हैं देखिये जैसे इसमा ले रहे हैं कि ये दो चुंभके धुरूखनड क्तinos Truth ऐस और ये दक्षिन दुरू है तो अगर यहाँ पर चुम्बक के छेत रेखाय खीची जाएंगी तो वो किस तरह की होंगी इस तरह की होंगी है ना अगर यहाँ पर चुम्बक के छेत रेखाय खीची जाएंगे तो कुछ ऐसे होंगी ठीक है तो जैसा की उपर लिखा है कि किसी कि एक समान्हों चुम्बक्य छेटर में किसी प्रस्ट से निकलने वाली चुम्बक्य छेटर रेख attain की संख्या की माप को चुम्बक्य फिलक्स कहते हैं जैसे ये क्या है एक चुम्बक्य छेत एक उत्तरी द्रूखंड एक दक्षडी द्रूखंड रखा है तो इसके द्वारा यहां पर क्या स्थापित हो गया है इसके बीच में यहां पर क्या है एक चुम्बक्य छेत स्थापित हो गया है और यह हमने क्या खीचा है चुम्बक्य चुम्बक के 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 जो इस सिरे से इस सिरे की तरफ प्रवाहित हो रही है ठीक है अब अगर इसमें हम एक प्रस्ट लेते हैं इस तरीके से यह माल लेते हैं कायताकार फ्रेम है ठीक है इसका मतलब यह कि बीच में से कुछ निकल सकता है बीच में से खाली स्थान है ठीक है यह बंदो है ठीक है मतल क्रॉस करते हुए निकलेगा जो पानी प्रवाहित हो रहा है वो इसको क्रॉस करते हुए निकलेगा ठीक है अब अगर हम इसको इस तरीके से भूमाते जाए इस प्रस्ट को हम इस तरीके से कर दे तो क्या हो गया इससे निकलने वाला इसको क्रॉस करने वाला पानी कितना हो ग इसको क्रॉस करते हुए जाएंगी अगर हम इस सर्फेस को इस प्रस को इस तरीके से घुमा रहे हैं तो इसको देखें यह Direction City extend AB vap मैंडिज़े इस इसको एह से कर दिया तो देखे क्या हुआ अब कुछ फीलइन क्या हो रही है छूट जहीं छूट जा रही है इसी तरीके से जैसे जैसे इसको एसे गुमा दे जा वैसे वैसे इसको cross करने वाली feedlines क्या हो गई जीरो हो गई है ना तो flux ये ही बताता है कि किसी surface से कितनी lacks निकल रही है boundary की चुम्मक के छेत्र में अगर कोई प्रस्ट रगखा जाये तो उससे कितना magnetic awake कितनी Following निकलेंगी उसकी माप को ही हम क्या कहते है magnetic flux या चुम्बग के flux कहते हैं तो जैसा कि उपर लिखा हुआ है कि किसी एक समाल चुम्बग के छेतर में किसी प्रस्ट से निकलने वाली magnetic field lines अर्था चुम्बग के छेतरे खाओं की संख्या की माप को हम क्या कहते हैं चुम्बग के flux कहते हैं ठीक है अभी लंबवद कितनी निकलेंगे हैं इस तरह से करते जाएं तो क्या होगा field lines कम हो रही है देख लेते हैं अब सपोस्ट करते हैं यह क्या है pixel lines मस्त आसे चींठ आप गधिदा सब्सक्राइइब एक तो इसको घ्लाइस चया हो रहे हैं कम रहे हैं देखे जब यह घुमा के ऐसे आगया तब कितनी फीड लाइस क्रॉस करेंगी इतनी फीड लाइस इसको क्रॉस करेंगी है ना फिर जैसे इसको और घुमा देंगे तो क्या हो जाएगा और कम फीड लाइस इसको क्रॉस करेंगी ठीक है तो जैसे जैसे सर्फेस हम घुमार है वैसे वैसे सर्फेस से निकलने वाली फीलाइस क्या हो रही है कब हो रही है यानि कि जो फ्लक्स है वो बताता है कि कि किसी भी प्रस्ट से जो चुमबके छेट में रखा है उससे कितनी ज्यादा फीलाइस निकल रही है जिसे हम क् किनने यह उनक्तिटूर। कांशल स्टूर्ट यहाँ मंने सनठाधाइख निन सब्सक्राइख क्याराएं,DK, आप इसके कैलकूलेट कैसे करेंगे अगर माले चुंबके छेत बी है और जो प्रस्त ए उसका च्हेतफल है है थिक जैसे माल लेते ही ar के चितना है ठीक है और यहां पर हमने एक सर्फिस रखा ठीक सर्फिस का जो अभिलम्ब है वह कितना बना रहा है चुम्बक्य च्छत की दिशा से थीटा बना रहा है तो इससे निकलने वाला जो फ्लक्स होगा वहोगा बी ए कॉस्ट थीटा ठीक है समझ लिजिए आपे कि अगर चुमबक्य छेत की दिशा से प्रस्ट का अभिलम्ब थीटा कॉड़ बनाता है तो निकलने वाला क Pepper कितना होता है B across вн That Sa". ध्यान दीजेगा यहां पे यहां पे थीटा प्रस्ट और B के बीच का kषण नहीं है थीटा प्रस्ट के अभीलंब और B के बीच सब्सक्तिक्त Leap भी और फ्राश्ट के अभीलंब के बीच होड़ को शुक्रिके ini थीटा क्या है प्रस्ट का अभिलम और मैगनेटिक फिल्ड दोनों की डायरेक्शन के बीच का कोड है ठीक है तो यहां से फाई जुकस्ट क्या लिख सकते है भी एक कॉस्ट थीटा लिख सकते हैं ठीक है अब यदि थीटा कितना हो जीरो हो थीटा जीरो कब होगा थीटा जीरो तब होगा जब प्रस्ट को छेट के अभिलम वहत रखा जाए जैसे मालिते मैगनेटिक फिल्ड हैं सर्फिस को इस तरीके से रख दे हैं तो प्रस्ट का अभिलम क्या होगा छेट मैगनेटिक फिल्ड क dealer होगा यह प्रस्थ हमने ऐसे रखा तो इसका बिलम इस तरह के से होगा कुर कितना हो गया मैं है कुछ नों इक ही डायरेक्शन में तो थीटा यहां पना हो गया गया जीरो तो अगर धीटा जीरो है तो इसका मतलब यह कि प्रस्ट बीके लंबवत है का इसका मतलब यह हुआ कि जब फीटा-जीरो होने का मतलब फीटा क्या है प्रस्ट का अभिलंब और चुमबके च्छेद भी दोनों के बीच का कोड है प्रस्ट का अभिलंब और चुम्बके छेट भी दोनों के बीच का कोड़ थीटा है वो जब 0 होगा तो इसका मतलब प्रस्ट कैसे रखा है प्रस्ट चुम्बके छेट के अभिलंबवत रखा है तो इस कंडिशनल फ्लक्स क्या हो जाएगा 5 बराबर बी ए यानि कि जब प्रस्ट किसी चुम्बके छेट में लंबवत रखा होगा तो उसका जो अभिलंब होगा वो 0 कोड़ बनाएगा चुम्बके छेट की दिशा से और इस सिती में निकलने वाला फ्लक्स सबसे जादा होगा ठीक है अधिक्तम होगा नेक्स देखते हैं यदि थीटा नबवे हो यानि कि प्रस्ट चुम्बके छेट बी के समानतर हो जैसे माल लेते हैं मैगनेटिक फील्ड और यह हो गया सर्फेस दोनों समानतर है तो इसका अभिलंब कुछ इस तरीके से आएगा है ना प्रस्ट का अभिलंब नीचे की गया नबवे आ गया तो यहां पर फ्लक्स क्या होगा फाइस उकल्स टू बी ए कॉस्स 90 का नाइंटी की वैलू जिरो तो फ्लक्स कितना हुआ जीरो होगा यानि कि जब प्रस्ट मैगनेटिक फील्ड के समानतर होगा चुम्बके छेट के जो प्रस्ट जो हैं चुम्बके छ लक्स कितना होगा जिरो होगा नेक्स देख लेते हैं कि इसकी यूनेट क्या होगी मातर क्या होगा चुम्बक के स्थ कमातर बता चुके न्यूटन-το क्या बिया 허них चेंट अगह्ला द haw होता है एक बेबर के बराबर होता है किसका मातरक है चुम्बक के फ्लक्स का मातरक है ठीक है नेक्स्ट अब हम देखेंगे कि वैदु चुम्बक के प्रेरण क्या होता है ठीक है तो यह भी समझ लेते हैं देखें और स्टेड ने क्या बताया कि वैदु धारा या गतिमान आवेश है ना वैदु धारा का क्या मतलब है जब कहीं पर आवेज गती करता है एक नियमित प्रवाह से बहता है तो इसका मतलब होता है कि वैदुधारा प्रवाहित हो रही है या कह सकते हैं गतिमान आवेज है ना वैदुधारा या गतिमान आवेज पढ़ चुके हैं लास क्लासेस तक कि जब किसी चालक में चाहे वो व धारा या गतिमान आवेश क्या उत्पन करती है चुब मक एच्षे उत्पन करती है ठीक है पड़चुके हैं सभी लोगों कोई अच्छे से क्लियर है कि किसी भी धारा प्रवाहित करते हैं तो उसके चारों तरफ में धारा प्रवाहित करते हैं तो उसके चारों तरफ में धारा प्रवाहित करते हैं तो उसके चारों तरफ में धारा प्रवाहित करते हैं यानि कि यह बात बिल्कुल क्लियर है कि किसी भी चालक में अगर धारा प्रवाहित ह होगी या कहीं पर आवेश गति की अवस्था में होगा तो उसके चारों तरफ क्या होता है एक चुम्बक के छेतुत्पन हो जाता है मतलब सीधा सा रिजल्ट यह है कि गतिमान आवेश या वैदुधारा चुम्बक के छेतुत्पन करती है तो इस आधार पर फैराडे ने बताया और अपने प्रयोगों से निस्कर्स निकाला कि बाद पहले उन्होंने कुछ कॉंसेप्ट लगाए फिर उन्होंने अब उस चीज को अपने प्रयोग से प्रमारित भी किया कि जैसे वैदुधारा या गतिमान आवेश चुम्बक के छेत उत्पन करता है त तो उस तरीके से गतिमान चुम्बक या परिवर्ती चुम्बक के छेत्र कहीं पर चुम्बक गती करेगा तो धीरे धीरे वहां पर चुम्बक के छेत्र क्या उत्मन कर सकता है वैदुधारा ठीक है मतलब यह निसकर्स यह उन्होंने अनुमान लगा कि जब गतिमान आवेश या धारा चुम्बक के छेत उत्पन कर सकती है तो गतिमान चुम्बक या परिवर्ती चुम्बक के छेत्र वैदुत धारा उत्पन कर सकती है किसने बताया फैराडे ने कैसे कहा कि जब वैदुत धारा गतिमान आवेश चुम्बक के छेत उत्पन करता है तो इसका उल्टा भी कारण रहा भी प्रवाहित ये किस का रिजर्ट ने बताया जिसको इन्होंने अपने एक्सपेर्मेंट से प्रूफ करके भी दिखाया कि अगर हम देखते हैं किसी चालक के समीप या किसी कुंडली के समीप चुमबक के छेट में परिवेतन होता है तो कुंडली में धारा प्रवाहित होने लगती है इस घटना को ही हम क्या कहते हैं वैदी चुमबक के प्रियर्ड कमीटर से जोड़के रख दिया अब इसके पास में हम एक मैंगनेट यानि की चुम्बक लेकर आते हैं इसको इसके पास गती की अवस्था में जब लाते हैं कैसा गतिमान गतिमान का मतलब यह इसके पास में गती कर रहा हो, इसके पास से निकल रहा हो, इस तरीके से मैगनेट क्या हो, इसके पास से गुजरे या इस इधर से गुजरे है ना, इस तरीके से जब कोई चुम्बक क्या होता है, इसके पास से गुजरता है, इस कुंडली के पास से गुजरता है, तो हमें यहाँ प पास गतिमान अवस्था में होता है तो इस अमीटर में एक विक्षेव दिखाई पड़ता है जिसका ये अर्थ है कि इस परिपत में क्या हो रही है धारा प्रवाहित हो रही है जब कि यहां पर हमने कोई बैटरी नहीं लगाई कोई भी और ऐसी चीज नहीं लगाई जिसके का को यहां पर लाके रख दिया जाए होना इस की नुक को यहां पर लाके स्थिर और दिया जाए आजाए तो यहां पर आविक्षेव रहता है मतलब अब इस परिपत में कोई भी धारा प्रवाहित नहीं होती है कर देखा कि जब इस लूप के पास चुम्बक गती की अवस्था में था अब जब चुम्बक गती की अवस्था में होगा तो इसके पास का चुम्बक की छित क्या होगा बदलता जाएगा जैसे चुम्बक इसके पास में आ रहा तो इसके पास का चुम्बक की छित घट रहा है फिर यह गति के पास नहेड़ी है तो उसके पास का चुंबक के शित उत KAMANी बदलताएं और उस सिति मैं हमने देखा था कि यहां पर विक्षेप मिलता है यानि की परीपत में धारा प्रवाहित होती है तो हमने सुचा कि अगर चुंबक को इसके पास रख दिया जाए है ना इस चुम्बक को इसके पास रख दिया जाए तो और ते धारा बैठती रहेगी है जब चुम्बक की गतिमान अवस्था में धारा है है ना तो अगर चुम्बक रख देंगे तो और प्रवल चुम्बक यहां पे रहेगा तो ज्यादा धारा प्रव प्रवाहित नहीं होती तो फैराडए इन प्रियोगों से इस बास्त की पुष्टी की मिच परिवर्ती की तुम्ब कर सकता है उथ घटना फी तब किसी चालक आस-पास के चुम्बा के छेद में परीवर्तन होता है है तो उसमें क्या होती है एक धारा प्रभाहित होने लगती है इस घट्ना को हम लिज़ क्रेवर्तन के लिख सकते हैं जब किसी चालक कैसा भी चालक हो सकता है जैसे लूप कुंडली है ना परिणाली का इत्यादी है ना से संबद चुंबक्य छेत्र अब अगर चुंबक्य छेत्र में परिवर्तन होगा तो चुंबक्य फ्लक्स में भी परिवर्तन होगा है ना किसी लूप या कुंडली से अगर संबद चुंबक्य छेत्र में परिवर्तन होगा तो उससे संबद चुम्बके फ्लक्स में भी परिवर्टन होगा तो संबद चुम्बके छेट यह कह सकते हैं चुम्बके फ्लक्स ठीक है? में परिवर्टन होता है तो एक प्रेरिद विद्धुत वाहक बल उत्पन होता है एक प्रेरिद विद्धुत वाहक बल विद्धुत वाहक बल उत्पन होता है मतलब एक वोल्टेज आ जाता है ठीक है? उत्पन होता है यदि परिपत बंद है तो परिपत में एक धारा प्रवाइट होने लगती है कि जिसे प्रेрьे धारा कहते हैं कि जैसे देखा यहां पर कि जब इसके आस-पास के चुंबक के-छेत परवर्तन होता है तो इसमें जो विद्ध्व आख्भालाproduct होता है तो यह Mayor is उसके कारण इसमें धारा प्रवाहित होने लगती है। देखा था जब इसके आज़ पास का चुमक के छेद बदल रहा था, यानि कि इससे सब्बत चुमक के फ्लक्स बदल रहा था, तो इसमें एक धारा प्रवाहित हो रही थी, वैदु चुम्मक के प्रिरण कहते हैं जैसे वैदु धारा के कारण हम देखते थे कि चुम्मक के छेत उत्पन होता था तो उसे हम क्या बोलते थे कि वैदु धारा का चुम्मक के प्रभाव इसमें क्या है कि परिवर्ती चुम्मक के छेत्र परिवर्ती चुम्मक के छेत्र क् करता है इस घटना को हम क्या कहते हैं वैदुत चुम्ब के प्रेरण कहते हैं तो लिख सकते हैं कि इस घटना को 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 कि वैदुत चुम्ब किये प्रेरण कहते हैं इस पर आधारित कुछ एक्जाम्पल है जैसे वैदुत जनित्र है ना इनको आगे हम डिटेल पर पढ़ेंगे हैं ना दो टाइप के होते हैं एसी यानि कि प्रत्यावर्ती जनित्र डीसी दिस्ट धारा जनित्र ठीक है दो तरह के जनेटर हम पढ़ेंगे ठीक है अब देखे हमने यहां पर रिजर्ट निकाला कि किसी लूप या कुंडली से संबद जब फ्लक्स में चेंज होगा मैगनेटिक फ्लक्स में जब चेंज होगा तो उसमें एक प्रेजधारा बहेगी अब यह जरूरी नहीं कि उसके आसपास का चुंबक के छेध बदले हैना कुल मिलाकर उस लूप या उस परिपद से संबद मैगनेटिक फ्लक्स में चेंज होना चाहिए है ना जरूरी नहीं कि पास का चुंबक के छेत बदले है ना आसपास का चुंबक के छेत भले इस तिरो लेकिन उस लूप या कुंडली या परिपत से संबद मैंगनेटिक फ्लक्स बदलना चाहिए तभी वैदू चुंबक के प्रेराट की घटना होगी जैसे समा सकते हैं माल लेते हैं चुंबक उत्तरी दुरूखाड इधर रखा है और दक्षरी दुरूखाड इधर रखा है तो इनके दोनों के द्वारा बीच में क्या है एक इस्थ निकलने वाला फ्लक्स क्या है मैक्सिमम है अब इसको जब घुमाएंगे तो इससे निकलने वाला फ्लक्स क्या होगा कम होता जाएगा फिर क्या होगा बढ़ने लगेगा फिर जीरू हो जाएगा इस तरीके से क्या होगा जब इसको हम घुमाएंगे तो इससे निकलने वाल बलूपपन होगा जिसके कारण इसमें एक धारा प्रवाहित होगी जिसे हम क्या कहते हैं प्रेरित धारा कहते हैं और इस घटना को क्या कहते हैं वैदुचुमबक के प्रेरित कहते हैं नोट कर लीजे